bihar में ना सुरक्षा है, ना शिक्षा है, ना स्वास्थ्य है और ना ही रोजगार है। तो नीतीश कुमार जी की ये जो यात्रा है ये अपने आप में बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है उन पे। देखिए, सत्ता पक्ष वाले ने अपना जीवन जी लिया और नव युवक हैं, नव विवाहित हैं, तो एक ये भी होता है पग फेरे और कई तरह के ऐसे रस्म होते हैं जिसके बाद की दुल्हन को घर भी ले जाने का एक रस्म होता है। तो शायद उनको जानकारी नहीं है, सामाजिक अगर होते तो शायद उनको इस तरह के प्रश्न नहीं निकालते। गठबंधन में तो कर लिया इन्होंने, चौहत्तर सीटें वो लाए, ये चालीस सीटों पे मुख्यमंत्री इनका ताज इनके सर पे, तो आप समझ लीजिए अब उसमें बचा क्या है, पूरी की पूरी सरकार जो है वो आरएसएस चला रही है। तो हम कहते थे विशेष राज्य दर्जा मिलना चाहिए, तो नीतीश जी भी कहते थे। आज जब उनके साथ गठबंधन में है तो वो विशेष राज्य के मुद्दे पे आज भी भीखी मांग रहे हैं, नत से नथाए हुए हैं। अब वो एक तरह से कह लीजिए गुलामी की राजनीति कर रहे हैं। मुख्यमंत्री तो जरूर हैं लेकिन पावर विदाउट सीएम।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं आपके साथ रंजन सिंह। आपको बता दें कि bihar में जिस तरीके से bihar के मुखिया नीतीश कुमार समाज सुधार अभियान की शुरुआत कर चुके हैं, हालांकि नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav ने इसको लेकर सवाल भी खड़े किए हैं, लेकिन जिस तरीके से bihar में शराब और हत्या लगातार है, तो इस बाद इन तमाम मुद्दों पर चर्चा करने हमारे साथ है आरजेडी के प्रवक्ता Sarika Paswan. उनसे जानते हैं कि आखिरकार bihar में इन दिनों जिस तरीके से लगातार हत्या और जो चुनाव जिस तरीके से कहा जाए तो एक चुनौती प्रकार से हो गया है, विपक्ष कुछ आवाज़ उठा नहीं रहा है।
देखिए, अभी जो माननीय मुख्यमंत्री जी जो इस तरह की यात्रा लेकर के निकले हैं, समाज सुधार यात्रा, तो इस यात्रा पे हमें एक ही बात याद आता है, महात्मा गांधी का वो दांडी यात्रा। जब उन्होंने यात्रा निकाली थी तो उस टाइम में देश में हमारे अंग्रेजों का शासनकाल था। अब दूसरी बात है कि माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने ये जो यात्रा निकाली है, अब पिछले सोलह साल की सरकार इनकी है, सोलह साल का आप आंकड़े निकाल लीजिए, प्रतिदिन चाहे वो लॉ एंड ऑर्डर बिगड़ी हो, चाहे शिक्षा व्यवस्था बिगड़ी हो, चाहे स्वास्थ्य व्यवस्था बिगड़ी हो, चाहे बेरोजगारी चरम सीमा पे है, तो ये ऐसे मुद्दे हैं जो ये पिछले पंद्रह सरकार साल की देन है। तो क्या नीतीश कुमार जी ये कहना चाहते हैं कि पिछले पंद्रह साल के सरकार में नीतीश कुमार जी ने bihar को गर्त में पहुंचा दिया? bihar में ना सुरक्षा है, ना शिक्षा है, ना स्वास्थ्य है और ना ही रोजगार है। तो नीतीश कुमार जी की ये जो यात्रा है ये अपने आप में बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है उन पे कि आज मुख्यमंत्री स्वयं अपने ही खिलाफ जो है ना ये समाज सुधार यात्रा के लिए निकले हैं। तो ये bihar की जनता को एक बार फिर से वापस ठगने के लिए निकले हैं, यही है और तो कुछ नहीं है। वरना हम तो देख रहे हैं कि सोलह साल की सरकार में नीति आयोग ने इनको हर विषय में जीरो नंबर दे दिया है।
सत्ता पक्ष लगातार आपके नेता पर आरोप लगाता है कि आपके नेता बार-बार Delhi चले जाते हैं, फिर वो आज Delhi चले गए हैं।
देखिए, सत्ता पक्ष वाले ने अपना जीवन जी लिया और नव युवक हैं, नव विवाहित हैं, तो एक ये भी होता है पग फेरे और कई तरह के ऐसे रस्म होते हैं जिसके बाद की दुल्हन को घर भी ले जाने का एक रस्म होता है। तो शायद उनको जानकारी नहीं है, सामाजिक अगर होते तो शायद उनको इस तरह के प्रश्न नहीं निकालते। तो ये एक मतलब मुझे लगता है बहुत ही फूहड़ प्रश्न है जो वो कर रहे हैं, नहीं करना चाहिए उनको। इन विषयों पे ध्यान ना देकर के bihar के जो मुद्दे हैं उन पे ध्यान देना चाहिए, अन्यथा अगर वो ध्यान दिए होते तो आज उनको इस तरीके से समाज सुधार यात्रा निकालने नहीं पड़ती। ये बारहवीं या तेरहवीं यात्रा है उनकी, लेकिन बावजूद इसके आज हमारा bihar जो है हर पैदान पे पिछड़ा हुआ है। ये है पिछले पंद्रह साल की सरकार की देन जो bihar को मिली है और bihar जो है आज हर पैदान पे पीछे है।
अच्छा, बीजेपी तो कह रही है कि आरएसएस से प्रभावित होकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार निकालते हैं, यात्रा निकालते हैं।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के जो गले में आरएसएस का नत्था जो नभाया हुआ है, बीजेपी ने जो नथा है इनको, गठबंधन में तो कर लिया इन्होंने, चौहत्तर सीटें वो लाए, ये चालीस सीटों पे मुख्यमंत्री इनका ताज इनके सर पे, तो आप समझ लीजिए अब उसमें बचा गया पूरी की पूरी सरकार जो है वो आरएसएस चला रही है। और यही कारण है कि नीतीश जी जो है आज ना अ बोल पा रहे हैं, ना ब बोल पा रहे हैं, ना वो महंगाई के मुद्दे पे बोल पा रहे हैं, ना विशेष राज्य के दर्जे पे बोल रहे हैं। जब हमारे साथ थे तो हम कहते थे विशेष राज्य दर्जा मिलना चाहिए, तो नीतीश जी भी कहते थे। आज जब उनके साथ गठबंधन में है तो वो विशेष राज्य के मुद्दे पे आज भी भीख ही मांग रहे हैं। भाई क्या आपकी कारण है कि आप भीख मांग रहे हैं? ये हमारा अधिकार बनता है bihar के लोगों का कि bihar को विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए। तो ये ऐसे तमाम ऐसे प्रमाण हैं जो नीतीश जी जो है ना वो आरएसएस के नथ से नथाए हुए हैं। अब वो एक तरह से कह लीजिए गुलामी की राजनीति कर रहे हैं। मुख्यमंत्री तो जरूर हैं लेकिन पावर विदाउट सीएम है।
पावर विदाउट सीएम है नीतीश कुमार, आरजेडी का कहना है। बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।